चाहिकर जल चड़ाएंगे आप भी बना लो एक नियम कि बैसाक महीने के मुझे भी संकर भगवान आपने दिल की बात गए अपने मन की बात गते हुए रोग मुपनी के लिए कार्शिध्धी के लिए धरवयवहु संपदा के लिए सम्रप्धी के लिए मुझे भी जल चड़ पैसा के माइने में बेल पत्री की जड़ के नीचे एक लोटा पानी चड़ाने का निया में रोज नी चड़ा सकते सुमर की सुमर को नी चड़ा सकते प्रदोष के दिन चड़ा प्रदोष को नहीं चड़ा सकते तो जो बेसात के महीने में शिवरा प्रदोष के नीचे जल चड़ाने का होगा उससे प्रदोष के सकते तुलसी की अरचना और प्रदोष के महीने में खिलकवतली की अरचना करने से पिंजन करने से जल समर्द करने से अर्मे कब संसदा की कमी नहीं होती है मां वहां संसगा कि कमी नहीं आता है आपको पहले भी कता में कहां कि बगवान को ना तो ढूंग पसंजे ना प्रपंचे बेसाथ का महीना चल रहा है बेसाथ के महीने में मिट्टी के पात्र में जल रखा जाता है और मिट्टी के पात्र का जल शिवजी को समर्पित किया जाता है बेसाथ चरीत्र इसकंद पुराण में उठा कर पढ़ना कि आकि मिट्टी के पात्र का जल बेसाथ के महीने में संकर को क्यों चड़ाया जाता है। बेसाथ में उठा कर पढ़ना कि मिट्टी के पात्र का जल समर्फित करते हैं तो जीव तड़कता नहीं है। जाता है तो चीव कहीं इसकी मक्ति में डिया। कि मर्णब बेसाथ नहीं है। वेस्तास के महिने में तो अगर तुर्वा ऑंत्रिव हा हाइयो ना होती । तुर्वा को तोड़ आ अर्शोख सुंदरी को तु इसे हान महागा उस्स उसस Ows कुंद्र के यसमिनाने है सुन्दरी के शिहान कई हमा उस दुर्भा को रभ दो तो और हुआ पुंद्र काईश्वर महादेव के नामा कुंद्र काईश्वर पुर्वा को ःठा कर ले आउ पेसांस के महिने में कोई भी किछी कोई भी बिन कोई वार आप एसाद के महिने में कर सकता है वो दुर्वा को लेकर आओ लगवाद 20-30 दुर्वा लेकर आई है सुबहा सुबहा कुंद कैश्व महादेव का नाम लेकर उसको खाना प्राण करते हैं कि या नकोई तरी से कोनी दभे ना पेचे नी संद्राण लेस भी आटर्वाद 20 दुर्वाद टरु आरे वाना प्राणा जाय जए खीने हैं falls this अशुक्सुंदरी वाली जगा पर गुरुबांस अमर्मित करकर पुन्दकैश्व महादेव करकर कौन से महादेव कुन्दकैश्व कथा चुके ना आपको दस जगा जाकर से नावाने की जरुवत ना पड़े एक महादेव के चरणों से ही आपका आनंद सुपराप्त हो जाए एक मट्टी का पात्र और मट्टी का अगर कोई कलश है छोटा सा उस कलश के ऊपर तांबे का कलश माता परसूती तक्ष्य प्रजा करकर जो बढ़के पेड़के नीचे जो शिवलिंग हो बढ़के पेड़के नीचे जो शिवलिंग विराजमान हो चाहे वो ओटले पर हो चाहे वो पत्थर का हो चाहे वो सिमेंट का हो चाहे वो कंकर का हो चाहे वो मारवल का हो जिस भी चीज का हो बढ़के पेड़के प्रसूती और विलनी इन तीनों का नाम लेकर सीधे हाथ में मट्टी का पात में तामबे का पात है लेक धीरे धीरे शिविलिंग पर जल समर्पित करेंगे और उस जल का पान उसी ब्ट बड्च के नीचे दोनों पती-पत्नी अगर पां कर लेते हैं और संतान की कामना कर लेते हैं तो वी मेरा महादेव संतान करता है भी करता है पर ये जो करम किया जाता है ये केवल बेसाक के महिने में ही किया जाता है इसके सिलाएं इसको आप अन्य महिनों में नहीं कर सके केवल इक बेसाक में और अम तो कहेंगे बेसक महिने की जब शिवरात्री आए तो प्रयास करना कि आप संतती के लिए संतान के लिए प्रियोग कर सके। झाल कर दो.